वेलकम तू दा लीडिंग फिस्प्रेट फार्म अगर आप भी जानना चाते हैं कि गोर्मेटा पंजाब ने 9th और FAC के 2020 पेपर्स के लिए कौन से 3 प्रपोजल प्लैन किया हैं तो इस वीडियो का एंट तक जरूर देखिए अच्छा स्टूडेंट्स तो बात कुछ यू है कि 10 अपरेल को HEC ने पंजाब गोर्मेट को रिक्वेस्ट की कि आप हमें 9th, 10th practical और FAC के तमाम कलासिस के पेपर्स लेने के लिए हमें 3 किसम के प्रपोजल बना के दें और वो प्रपोजल उनके पेपर कंड़क्शन से मतालिक तो गोर्मेंट आप पंजाब ने HEC को तीन प्रपोजल बना के दिये जिसमें से पहला प्रपोजल उनने ये दिया कि तमाम के तमाम पेपर्स MCQ बेस्ट हों उससे तीन किसम के फाइदे होंगे पहला फाइदा ये होगा कि उनके जो MCQs हैं वो मशीन से चेक हो जाएंगे औ तीरा फाइदा ये होगा कि कोई टाइम नहीं लगने वाला एफट भी नहीं लगने वाली और तीसरा फाइदा ये होगा कि उससे हमें teacher marking के लिए hire नहीं करने पड़ेंगे जहां इसके तीन benefit हैं वहाँ पर उसके बहुत से नक्सानात भी हैं पहला नुक्सान यह है कि जो पहले से पेपर प्रिंटेड इन कलासिस के बने हुए हैं वो जाय हो जाएंगे दूसरा नुक्सान यह है कि उनके पास इतनी ज्यादा लेटेस्ट सेट अप नहीं है कि वो विदिन नो टाइम यानि बहुत कम अरसे के अंदर अगर फर्स करें उनको एमसे की पेपर जनरेट करना भी पड़े तो टीचर हायर करने पड़ेंगे जो के टाइम कुंजियूमिंग टास्क होगा और तीसरा नुक्सान यह है कि अगर आप स्क्रीन पर देखें तो अब तक हमारे पास जो मुझूदा बबल शीट का बॉक्स मु सिरे से टाइम भी चाहिए और कास्ट भी ज्यादा लगेगी तो इसका जो लास्ट उनों ने डिस्वर्ट अडवांटेजिस दिया वो यह है कि साइंस सब्जेक्ट तो चले को मैट्रिक और फस्ट एर के नंबरों की बहाब पर ही आगे प्रमोट कर देते हैं इससे क्या होगा इससे नाइथ और फस्ट एर के पिपर्स लेने में आसानी होगी यानि कि सिर्फ सेकंड एर के पिपर्पर खतम कर दिये जाए नाइथ और फस्ट एर के पिपर एज इडिये हैं वहां तक तो ये बात ठीक है कि सेकंड एर के पर खत्म कर दिये जाए लेकिन अगर हम सिंद बोर्ड की बात करें तो सिंद बोर्ड में मैट्रिक और यानि नाइन्थ टैंथ में पढ़ाय जाने वाले सब्जेक्ट्स मुख्तलिफ हैं इसी तरह फस्ट एर और सेकंड एर में पढ़ाय जाने वाले सब्जेक्ट्स भी मुख्तलिफ हैं अगर मैं बात करूं सिंद बोर्ड में नाइन्थ और फस्ट एर की तो उनमें दो सब्जेक कमिस्ट्री और बियालॉजी पढ़ाया जाते हैं नाइन तो फ। नवयप का जाते हैं ही जबके सिंधशिक्ट्री और 10 धूंग में अब यह कैसे पॉसिबल है कि हम publisher भूस्ट बचे 33 परसांड भे यह रहे होते हैं फ। यह के रflower में जाते हैं तो वो बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं और उनकी एक्सपेक्टेशन सेवंटी से ज्यादा परसेंटेज भी हो रही होती है तो अब चूंके यहां नंबर्स मैट्रिक और फास्टेयर की विहाब पे लगाए जाएंगे तो उसमें क्या होगा वो बचे जिन्नों न इस साल मेहनत की होगी तो वो मैकसिमम इंगेजमेंट नहीं कर पाएंगे नंबर्स की और वो उन नंबरों से महरूम हो जाएंगे स्टूडेंट्स जो तीसरा पंजाब गोर्मेंट ने शेडूल प्लैन करके दिया है एच इसी को वो यह है कि हम फास्ट एर सेकंड एर और न साइन कर दिये जाएं अब इससे दो फवाइद नजर आए पहला फाइदा तो यह होगा कि टाइम शेडूल स्कीज हो जाएगा में यह कि इस तुरान वो टाइम जो प्रैक्टिकल लेने पर लग रहा था वो नहीं लगेगा स्टूडेंट्स जो सबसे बड़ा बेनिफिट म मैं यह समझता हूँ कि उन स्टूडेंट्स को होगा जो मेहनत करते हैं और वो यह समझते हैं कि अगर प्रैक्टिकल हम देने जाएं तो प्रैक्टिकल के अंदर ज्यादा ज़ा सफारिश होती है और सफारिश जिनकी होती है उनके पूरे 30 by 30 marks हर सब्जेक्ट में लग जाते तो इस से यह benefit उनको मिल सकता है लेकिन end पर students एक बात याद रखें कि यह जो notification आया है आपको screen पर भी नजर आ रहा है यह notification कोई official notification नहीं है यह just तीन plan है ABC जो के पंजाब government ने HECC को बना कर suggest की हैं कि ऐसा कर लिया जाए तो हो जाएगा otherwise उनकी अपनी मर्दी है कि उसको follow करे या ना करें और एक बात और याद रखें कि वोसे बचे यह expect कर रहे हैं कि में भी इस सफ़ा पेपर ना हूँ तो बचे याद रखें कि बहुत ही कम शाजो ना दिर चासिद हैं कि आपके पेपर ना लिये जाए पेपर आपके हर हाल में ही होंगे आप अपनी त्यारी को continue र